नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। बात करेंगे मिष्टान फूड्स लिमिटेड की। तो ये जो रिजल्ट हम देख रहे हैं ये आज ही कंपनी ने यहाँ पे जारी किए हैं और ये कंपनी के स्टैंड अलोन्स रिजल्ट हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें रेवेन्यू की, तो यहाँ कंपनी का रेवेन्यू अब की बार जो जनरेट हुआ है, सबसे पहले सारा जो अमाउंट है लाख के अंदर है, और जो यहाँ पे इस क्वार्टर में जो कंपनी का रेवेन्यू जनरेट हुआ है वो है लगभग बारह हज़ार पाँच सौ पाँच। पिछले क्वार्टर में था सात हज़ार दो सौ छत्तीस और पिछले साल जस्ट एक साल पहले इसी तारीख को लगभग दस हज़ार चौहत्तर। तो यहाँ पे कंपनी का अब की बार जो रेवेन्यू है वो पिछले साल की तुलना में भी ज़्यादा है और पिछले क्वार्टर की तुलना में भी ज़्यादा है। तो ये काफ़ी पॉजिटिव पॉइंट है कंपनी के लिए। इसके अलावा हम बात करें नेट प्रॉफिट की, तो net profit for the period यहाँ पे आप देख सकते हो। तो इस क्वार्टर में नेट प्रॉफिट है सिक्स फोर्टी नाइन, पिछले क्वार्टर में था थ्री फोर्टी नाइन और जस्ट एक साल पहले था थ्री पॉइंट सिक्स वन। तो यहाँ कंपनी का प्रॉफिट पिछले साल की तुलना में तो यहाँ बहुत कई गुना यहाँ बढ़ बढ़ चुका है। और हम बात करें पिछले क्वार्टर की तुलना में, तो पिछले क्वार्टर की तुलना में भी लगभग डबल से थोड़ा कम है। तो यहाँ प्रॉफिट भी कंपनी का शानदार तरीके से बढ़ा है पिछले क्वार्टर में। आपको ऑलरेडी पिछले वीडियो में बता चुका हूँ कि कंपनी ने यहाँ अभी नमक लॉन्च किया है और यहाँ कंपनी अभी दाल के बिजनेस में भी इंटर हो रही है। तो कंपनी अपना बिजनेस भी एक्सपेंड कर रही है। इसके अलावा यहाँ स्टैंड अलोन शानदार रिजल्ट कंपनी ने बना के दिए हैं। अगर हम बात करें ईयर टू ईयर कंपेरिजन, तो अब की बार जहाँ थ्री पॉइंट सिक्स वन लाख का यहाँ पे कंपनी ने, सॉरी पिछले साल जहाँ थ्री पॉइंट सिक्स वन लाख का प्रॉफिट था, उसकी तुलना में अब की बार nine nine eight point seven one का यहाँ पे कंपनी ने प्रॉफिट बना के दे दिया है। तो पिछले दो क्वार्टर में कंपनी ने शानदार नेट प्रॉफिट बना के दिया है। ये कंपनी के लिए काफ़ी हम कह सकते हैं कि अच्छी खबर आई है। इसके अलावा बात करें जो इंटरिम डिविडेंड है वो कंपनी देगी point zero zero two point two percent पर इक्विटी शेयर, और जो रिकॉर्ड डेट अनाउंस की है कंपनी ने वो है नाइनटीन अक्टूबर, और जो अकाउंट में जो रुपए आएंगे वो यहाँ पे कंपनी ने जो डेट बताई है वो है लगभग सेवन नवंबर। तो यहाँ पे सात नवंबर को डिविडेंड अकाउंट में आ जाएगा और जो रिकॉर्ड डेट है वो है नाइनटीन अक्टूबर। इसके अलावा जो एक और अहम फैक्टर है कंपनी के लिए वो है बोरोइंग। तो यहाँ पे बोरोइंग सेम है five seventy seven, five seventy seven point five four, और जो इक्विटी है उसमें यहाँ पे आपको उछाल देखने को मिला है, जो पिछले साल की तुलना में यहाँ पे उसमें अच्छी खासी बढ़ोतरी हुई है। अगर यहाँ आप कैश फ्लो देखना चाहते हो तो आप इजीली यहाँ पे कैश फ्लो देख सकते हैं। बीएसई की साइट पे आपको पूरा रिजल्ट मिल जाएगा। तो दोस्तों ये रिजल्ट था मिष्टान फूड्स लिमिटेड का, और आपको आने वाले टाइम में इस रिजल्ट के बाद इस शेयर में आपको अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल सकती है। तो आप शेयर को कंटिन्यू ट्रैक करें और शेयर को खरीदने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की सलाह ज़रूर लें, उसी के बाद शेयर में एंट्री और एग्जिट करें। Thank you, keep supporting.